Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddugopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। ये ड्रेस आप पाँच और छः नंबर के kanhaji को पहना सकते हैं, चार नंबर को भी आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत आसान है, आपको दो पार्ट में बुनना है और बहुत अच्छे से ये कॉलर आएगी। तो आप पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये तीन कलर में ऊन लिया है, रेड कलर, येलो कलर और व्हाइट कलर। साथ में मैंने यहाँ पे 2.5 पॉइंट फाइव एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं व्हाइट कलर से। एकदम सिंपल और आसान तरीके की हम ड्रेस बनाना देखेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से यहाँ से हमने ऊन को निकाला और ये हम सबसे पहले यहाँ पे एक लूप बनाएंगे। ये इस तरह से हमने यहाँ पे एक लूप बनाई और लूप बनाने के बाद इसमें अपने हुक को डालेंगे। ये इस तरह से हमने डाला, डालने के बाद टाइट किया। इतना टाइट करना है कि आपकी हुक इसमें आसानी से ऐसे सरकती रहे। अब यहाँ पे हम चेन बनाएंगे। ये हमने एक बनाई, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। हमने यहाँ दस चेन बनाई है। इस तरह हमें यहाँ टोटल पच्चीस चेन बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना। ये देखिए, हमने यहाँ पे पैंतीस चेन बना ली है। मैंने गलती से पच्चीस बोल दिया, हमें पैंतीस चेन बनानी थी। ये देखिए, हमने यहाँ पैंतीस चेन बना ली। अब एक चेन हमारे हुक में है। इसके बाद हम यहाँ पे एक, दो, तीन चेन छोड़ेंगे और चौथी चेन में हम इस तरह से डाल के डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, फिर दो फंदे से एक बार, फिर हमने इस तरह से किया। यहाँ पे अगली चेन में इस तरह से हमने डबल क्रोशिया बुन दी। ये देखिए, फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डाला और ये हमने डबल क्रोशिया बुन दी। इस तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना दी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से हम एक चेन बनाएंगे। एक चेन बनाने के बाद इसे हमने लंबा किया और ये हम कट कर देंगे। ये हमारी नॉट आ गई यहाँ पे। अब हमने यहाँ पे ये येलो कलर वाला ऊन ले लिया है, इससे हम बुनाई स्टार्ट करेंगे। ये देखें, यहाँ पे इस तरह से डालना है। फर्स्ट चेन में हमने डाला और डालने के बाद ये हमने इस तरह से इसे लगाया और लगाने के बाद हमें क्या करना है, ये देखें यहाँ पे हम इस तरह से एक, दो, दो हमने चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यही सेम जगह डाल के हम इस तरह से डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए, ये हमें डबल क्रोशिया बुननी है, हमने बुन दी। फिर यहाँ अगली चेन में डाल के हमने डबल क्रोशिया बुननी है। सभी चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए, नेक्स्ट चेन में हमने डाला डबल क्रोशिया बुन दी, फिर यहाँ अगली चेन में डाला डबल क्रोशिया बुन दी। इसी तरह हमें यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुननी है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए यहाँ हम लगभग लास्ट तक आ गए हैं। ये सिर्फ एक ही चेन बची है। बहुत से लोग यहाँ पे दो बार बना देते हैं। तो ये देखिए लास्ट वाली जो चेन है इसमें डाल के हमने एक बार बुन दिया। यहाँ पे कुछ भी आपको एक्स्ट्रा बुनने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे आपको देख के थोड़ा सा पतला लग रहा हो तो आप इस तरह से यहाँ पे भी डाल के बुन दें, नहीं, यहीं से आपको ऐसे टर्न हो जाना है। और टर्न होने के बाद देखिए हमने दो चेन बनाई और इस तरह से फर्स्ट चेन में ही हमने एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड में हमने एक बार, सभी चेन में हम एक एक बार बनाएंगे। और जिस तरह से हमने अपनी ये वाली रो बनाई इसी तरह एक और रो बनाएंगे। चलिए मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे टोटल एक दो तीन चार रो बनाई है और यहाँ हमने एक रो बना ली है सिंगल क्रोशिया की रेड कलर से। ये हमारा इस तरह से कंप्लीट हो गया है। अब हमें यहाँ पे चोली बनाने के लिए क्या करना है, ये देखिए इसे इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हमें ये इस तरह से ऐसे बनाना है। ये देखिए ये हमारी कॉलर की तरह आ जाएगा यहाँ पे इस तरह से, ऐसे करके हमें यहाँ पे बुनना है। तो आप चाहें तो पहले इतनी दूर यहाँ पे सिल सकते हैं और उसके बाद अपनी बुनाई स्टार्ट कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे डायरेक्ट इसे बुनूंगी। ये देखिए मैंने यहाँ पे देखिए व्हाइट कलर में ऊन लिया है। यहाँ किनारे से हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ से हमें इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करना है। ये हमने यहाँ पे एक चेन बनाई, फिर देखिए यहाँ पे थोड़ी दूर आगे हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ चेन में डाल के हमने सिंगल क्रोशिया बनाई और फिर यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया बनाई। अब देखिए हमें इसमें डाल के सिंगल क्रोशिया बुनना है, बट आप इसे भी ऐसे साथ ले लें डबल करके, जिससे ये हमारा चारों इसी में बुनता भी जाए और हाथ ही हाथ हमारा सिलता भी जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना दिया। ये देखिए हमारा ज्वाइंट भी हो गया और हमें अब एक्स्ट्रा अलग से सिलाई नहीं लगानी पड़ेगी। इस तरह से हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एकदम सिंपल और आसान तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। बहुत ही आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस आपकी बन के रेडी होगी। ये देखें इस तरह हम सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरा एंड तक आएंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हमें बुनना है। ये देखिए यहाँ तक लगभग हम बुन ही चुके हैं। अब बस हमें इतनी ही दूर ऐसे सिंगल क्रोशिया बुनना है। बहुत आसान तरीके की ड्रेस है और बहुत जल्दी बन के रेडी भी हो जाती है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब आप यहाँ पे गिन सकते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, टोटल मैंने ग्यारह सिंगल क्रोशिया यहाँ पे बनाई है। हम यहाँ से इसे इस तरह से टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने दो चेन बनाई और दो चेन बनाने के बाद देखिए फर्स्ट चेन में डालेंगे हम डबल क्रोशिया बुनेंगे। हमने एक बार बुना और यही सेम चेन में डाल के हमने एक और बार डबल क्रोशिया बुन दी। फिर देखिए अगले वाले चेन में हमने डाला, इसमें हमने एक बार डबल क्रोशिया बुना, यही सेम जगह डाल के हमने एक और बार डबल क्रोशिया बुन दी। इसी तरह हमें यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बुननी है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरी रो कंप्लीट कर ली। अब यहाँ पे इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने इस तरह से दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमने एक बार ये डबल क्रोशिया बनाया। अब देखिए फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से डालना है, यहाँ से हम ऐसे उठाएंगे और इसे ये हमने थोड़ा सा इसे खींच के लंबा किया, फिर हमने डबल क्रोशिया बुन दी। अब फिर यहाँ पे अगली चेन में हमें देखिए डबल क्रोशिया बुनना है। ये जो हमारी ऊपर से चेन आ रही है इसमें हम डाल के इस तरह से बुनेंगे और फिर यहाँ देखिए इसके बाद हमें फिर डबल क्रोशिया में डाल के इस तरह से फंदे को निकाल के बुन देना है। फिर अगला वाला हम चेन में डाल के बुनेंगे और फिर अगला वाला हम इस तरह से डबल क्रोशिया में डाल के बुनेंगे। इस तरह से अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे व्हाइट कलर से बुन दिया एक रो। अब यहाँ पे हम अपना येलो कलर का ऊन लगाएंगे। ये इस तरह से हमने येलो कलर का ऊन लगाया। यहाँ से आप व्हाइट वाला कट कर सकते हैं, आपको अगर बाद में ज़रूरत पड़े तो फिर यहाँ पे आप ज्वाइंट कर लें, बट यहाँ से मैं कट कर लेती हूँ। ये हमने कट कर लिया। कट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमें एक दो, हमने इस तरह से दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमने फर्स्ट चेन में देखें कि इस तरह से डबल क्रोशिया बनाई। फिर देखिए यहाँ सेकेंड चेन में हमने डबल क्रोशिया बनाई और ये जो हमारी थर्ड चेन है इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक और यही सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया। इसी तरह हमें ये पूरा रो कंप्लीट करना है। दो चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और तीसरी चेन में दो बार। देखिए मैंने दो चेन में एक एक बार बनाया। अब इसके बाद ये जो थर्ड चेन है इसमें मैं दो बार बना लूँगी, ये एक बार और यही सेम चेन में एक और बार। इस तरह से अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी रो कंप्लीट कर ली है। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद हमने देखें एक दो, दो चेन बनाई। यहाँ पे फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया बनाई, फिर ऐसे करेंगे और ये देखिए अब यहाँ डबल क्रोशिया में डाल के बुनेंगे। जैसे हमने व्हाइट वाले पे किया था, इसे थोड़ा सा लंबा किया और बुन दिया। फिर यहाँ देखिए हम नेक्स्ट चेन में डाल के बुनेंगे। फिर यहाँ पे हमें डबल क्रोशिया में इस तरह से डाल के बुनना है, ये इस तरह से। फिर अगली चेन में हमने डाल के बुना। इस तरह से हम अपना ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए ये हमने यहाँ पे येलो कलर से कंप्लीट कर दिया। अब यहाँ पे फिर हम अपना ये वाइट वाला कलर लगा लेंगे। ये देखें ये इस तरह से हमने लगा देना है और यहाँ से अब हम ये येलो वाला कट कर देंगे। ये इस तरह से हमें कट कर देना है। और अब हम किस तरह से बुनेंगे, थोड़ा सा बस हमारा चेंज होगा, मैं आपको बताती हूँ क्या। ये देखें यहाँ से हमें इसे ऐसे टर्न करना है और टर्न करने के बाद हमने यहाँ पे देखें एक दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे ये फर्स्ट चेन में हमने डाला और ये डबल क्रोशिया बुनी एक बार। फिर देखें ये हमने सेकंड चेन में डाला, डबल क्रोशिया बुनी। ये हमने थर्ड चेन में डाला, डबल क्रोशिया बुनी। और अब हम फोर्थ चेन में दो बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। यहाँ पे ये नॉट आ रही है, इस वजह से ये ऐसा आ रहा है। ये देखें ये रही हमारी चेन। तो ये फोर्थ चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये एक बार हुआ और यहीं ज-, सेम जगह डाल के हमने एक और बार बुन दिया। बस इतना सा चेंज होगा। यहाँ पे हमने दो के बाद तीसरी चेन में बुना था, यहाँ पे हमने तीन के बाद चौथी चेन में दो बार बुना है। बस इसी तरह अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे और इसके बाद वाला पैटर्न हमारा सेम रहेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे दो रो कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पे व्हाइट वाला बनाया सेम वैसे ही रेड वाला सॉरी येलो वाला भी बना दिया है। बस देखिए चेंज इतना करना है कि सबसे पहले वाले रो में हमने यहाँ पे दो चेन के बाद तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाई, फिर इसमें जब हम आए तो तीन चेन के बाद हमने चौथी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाई, और फिर जब हम येलो पे आए तो हमने चार चेन के बाद पांचवी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाई। इसी तरह आप चाहें इसे जितना भी लंबा कर सकते हैं, आपका परफेक्टली एकदम राउंड सर्कल में आता चला जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे इतना काम कर लिया है। अब हमें यहाँ पे इसका बॉर्डर बनाना है। तो मैंने सबसे पहले व्हाइट कलर लिया है, ये देखें यहाँ से स्टार्ट कर लेंगे। ये हमने यहाँ पे इस तरह से लगा लेना है। ये देखिए सीधी साइड से हमें स्टार्ट करना है, ये हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये इसकी सीधी साइड है तो यहाँ से हम स्टार्ट कर लेंगे इसके कॉर्नर से। ये हमने वाइट कलर का ऊन इस तरह से निकाला। निकालने के बाद देखें एक दो तीन, तीन हमने चेन बनाए। उसके बाद यहाँ पे एक चेन का गैप देंगे और ये जो दूसरी चेन है इसमें हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक बार बनाया, सेम जगह डाला, दो बार बनाया, सेम जगह डाल के तीन बार बना लिया। अब देखिए फिर यहाँ एक चेन का गैप देंगे और अगली चेन में भी हम ये देखें एक बार हमने डबल क्रोशिया बनाई, फिर ये हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाई और ये हमने तीन बार डबल क्रोशिया बनाई। फिर यहाँ एक चेन का गैप देंगे और फिर अगली चेन में हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, सेम जगह डाल के दो बार और ये सेम जगह तीन बार। इस तरह हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे सभी में बना लिया सेम तरीके से। अब मैंने यहाँ पे रेड कलर में ऊन ले लिया है, हम यहाँ से इस तरह से इसे डालेंगे। ये देखिए जो हमने बीच बीच में एक एक चेन छोड़ी हुई है, यहाँ पे ये इस तरह से हमने इसे फंसाया। फंसाने के बाद ऐसे हम इसे लंबा करेंगे। लंबा करने के बाद ये हमने एक दो तीन चार, चार चेन बनाया। अब देखिए फिर यहाँ पे हम डालेंगे। ये एक चेन में हमने बुना है, अब जो अगले में हमने नहीं बुना है उसमें हमने इस तरह से डाला, पीछे से इसे हम ऐसे करके निकालेंगे और निकालने के बाद हमें ये दोनों को इस तरह से ऐसे बुन देना है। फिर यहाँ पे हम एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और फिर देखिए अगले वाले में हमने इस तरह से डाला। डालने के बाद यहाँ से ऐसे फंदे को निकालेंगे। निकालने के बाद हमने इसे लंबा किया, लंबा करने के बाद हमने इसे इस तरह से बुन दिया। ये देखें फिर यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चेन बनाई। फिर वही चीज़ करना है। ये देखिए यहाँ से हमने इस तरह से किया, ये हमने इसे लंबा किया और लंबा करने के बाद हमने इसे बुन दिया। ऐसे ही हमें यहाँ पे इसके पूरे राउंड पे कर लेना है। और इधर हम करने के बाद क्या करेंगे, ये देखें इधर का हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा, ये पूरे राउंड पे हम कर लेंगे तो। और सेम तरीके से हमें इधर भी ग्यारह चेन में बुनना है। जैसे हमने यहाँ पे ग्यारह सिंगल क्रोशिया बनाई थी तो हम ग्यारह चेन में पहले यहाँ पे दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर हमारा यही सेम पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा। तो सेम तरीके से हम इधर भी बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए हमने फ्रंट पे तो बनाया ही, साथ में हमने बैक साइड पे भी बना दिया सेम तरीके से। सबसे पहले मैंने सिंगल क्रोशिया बना दी ग्यारह चेन में और उसके बाद अपना ये सेम पैटर्न हमने इधर भी बना दिया। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी इस तरह से ऐसे कॉलर आएगी, बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आता है। अब मैंने यहाँ पे देखिए सिंपल सी चेन बनाई हुई है यहाँ पे डोरी के लिए, तो हम वो भी डाल देते हैं। यहाँ इस तरह से हम डालेंगे, ये देखें ये ऐसे करके हमें हुक को यहाँ पे डालना है। ये इस तरह से हमने डाल लिया, ये देखें ये लास्ट तक हमने डाला। बस यहाँ से हम इस तरह से ऐसे फंसाएंगे और इसे हम पकड़ के खींच लेंगे, तो ये हमारी डोरी यहाँ पे आ जाएगी। ये हमने देखें एंड तक खींच दिया, बस ये हमारी डोरी आ गई, बांधने काम आएगी, हमारी ड्रेस रेडी हो गई है।
अब पगड़ी के लिए अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पे पहले से बना के रखा हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखें मैंने यहाँ पे 45 चेन के अंदर ये देखिए डबल क्रोशिया बनाई है, पहले व्हाइट कलर से, फिर तीन रो मैंने येलो कलर से बनाई, उसके बाद यहाँ पे सिंगल क्रोशिया ये रेड कलर से बना दी है। हम क्या करेंगे, ये देखिए रेड वाला हिस्सा नीचे करेंगे और ये इस तरह से ऐसे करेंगे और उसके बाद एक हिस्सा हमें यहाँ पे लगा देना है इस तरह से, और इसका ये जो दूसरा हिस्सा है वो हम यहाँ पे इस तरह से लगाएंगे। ये हमारे यहाँ पे इस तरह से पगड़ी का लुक आएगा और इस पे मैं एक रेड कलर का फ्लावर लगा दूंगी, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगाएं चाहें तो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे पगड़ी भी सिल दी, इस पे मैंने एक फ्लावर लगा दिया है। इस तरह का फ्लावर बनाना मैंने बहुत बार बताया है, इसलिए मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया। अब देखिए ये रहे हमारे छह नंबर के कान्हा जी। ये ड्रेस मैं आपको छह नंबर के कान्हा जी को पहना के दिखा रही हूँ, बट ये पांच नंबर को भी आ जाएगी और चार नंबर को भी आ जाएगी। ये देखिए ये इस तरह से हमें पहनानी है। इसकी कॉलर बहुत खूबसूरत लगती है। ये जो यहाँ पे हमने डोरी डाली हुई है, हम इस तरह से करके बांधेंगे। ये देखें यहाँ से इनके दोनों हाथ के नीचे से आएगी और आप फिटिंग देखिएगा, बहुत अच्छी फिटिंग आती है इसकी। ये हमने इस तरह से किया। अब यहाँ से ये जो इनके घेर है आगे वाला, हम इस तरह से उठाएंगे और उठाने के बाद ये चीज़ हमें यहाँ पे बांधनी है। ये देखिए कि इस तरह से ऐसे हम हल्का सा टाइट कर लेंगे इसे और टाइट करने के बाद यहाँ नीचे बांध देंगे। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप ये ड्रेस बना सकते हैं कान्हा जी के लिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मैंने यहाँ पे नीचे बांध दिया। ये बहुत टाइट नहीं मैंने बांधा है, एकदम ढीला ही है और सही से ये बनाया भी नहीं है। जब तक हम ये पूरा अच्छे से रख के बांधेंगे नहीं तब तक ये सही से नहीं बनाएगा। आप यहाँ पे ड्रेस देखिए किस तरह की लग रही है, बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये इस तरह से आएगी, ऐसे पूरा राउंड सा शेप आएगा इसका, ये इस तरह से करके, ये देखें। और ये है पगड़ी इसके साथ, तो पगड़ी भी नीचे से देखिए इस तरह से पूरा फैल जाती है और पहनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप कान्हा जी को बाल लगा के पहना रहे हैं तो भी बहुत आसानी से आ जाएगी और बिना बाल के अगर आप पहना रहे हैं तो भी बहुत आसान तरीके से आ जाएगी। तो चलिए मैं आपको कैमरे की सेटिंग थोड़ी सी चेंज करके पूरा फाइनल लुक दिखाती हूँ कि कैसा लग रहा है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारे कान्हा जी का फाइनल लुक। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।